हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? स्वागत है आपका अपने चैनल जी के केंद्र में। आज हम Indian Geography की सेशन को कवर करेंगे। Indian Geography की सेशन में आज हम भारत का सामान्य परिचय को देखेंगे। भारत के सामान्य परिचय में आज हम भारत के क्षेत्रफल के बारे में, भारत की स्थिति और विस्तार के बारे में, भारत, भारतीय सीमा के बारे में, भारत की स्थलीय सीमा और जलीय सीमा के बारे में, प्रमुख देशों की अंतर्राष्ट्रीय सीमा, भारत में मानक समय रेखा और कर्क रेखा के बारे में देखेंगे। तो देखते हैं भारत का क्षेत्रफल कितना है। भारत का क्षेत्रफल बत्तीस लाख सतासी हजार दो सौ तिरसठ किलोमीटर है। भारत का क्षेत्रफल बत्तीस लाख सतासी हजार दो सौ तिरसठ किलोमीटर है। क्षेत्रफल के दृष्टिकोण से विश्व में भारत का स्थान सातवां है। क्षेत्रफल के दृष्टिकोण से विश्व में भारत का स्थान सातवां है। विश्व के कुल क्षेत्रफल का दो दशमलव चार दो प्रतिशत भारत में है। विश्व के कुल क्षेत्रफल का दो दशमलव चार दो प्रतिशत भारत में है। क्षेत्रफल के दृष्टिकोण से आठ बड़े देश कौन हैं? रूस, कनाडा, अमेरिका, चीन, ब्राजील, ऑस्ट्रेलिया, भारत और अर्जेंटीना। क्षेत्रफल के दृष्टिकोण से आठ बड़े देश हैं रूस, कनाडा, अमेरिका, चीन, ब्राजील, ऑस्ट्रेलिया, भारत और अर्जेंटीना। भारत की जनसंख्या, जनसंख्या की दृष्टि से भारत का विश्व में दूसरा स्थान है। जनसंख्या के दृष्टिकोण से विश्व का भारत में दूसरा स्थान है। विश्व की कुल जनसंख्या का सत्रह दशमलव पाँच प्रतिशत भारत में निवास करती है। विश्व की कुल जनसंख्या का सत्रह दशमलव पाँच प्रतिशत भारत में निवास करती है। जनसंख्या के दृष्टिकोण से आठ बड़े देश कौन से हैं? चीन, Bharat, America, Indonesia, Brazil, Pakistan, Nigeria और बांग्लादेश। जनसंख्या की दृष्टि से विश्व के आठ बड़े देश हैं चीन, Bharat, America, Indonesia, Brazil, Pakistan, Nigeria और बांग्लादेश। भारत की स्थिति और विस्तार। भारत उत्तरी गोलार्ध में आठ डिग्री चार मिनट से सैंतीस डिग्री छः मिनट उत्तरी अक्षांश के बीच स्थित है। भारत उत्तरी गोलार्ध में आठ डिग्री छः मिनट से आठ डिग्री चार मिनट से सैंतीस डिग्री छः मिनट उत्तरी अक्षांश के बीच स्थित है। भारत पूर्वी देशांतर में अड़सठ डिग्री चार मिनट से संतानवे डिग्री छः मिनट पूर्वी देशांतर के बीच स्थित है।
संपूर्ण भारत का अक्षांशीय विस्तार अर्थात द्वीप सहित द्वीप सहित भारत का अक्षांशीय विस्तार छः डिग्री चार मिनट से सैंतीस डिग्री छः मिनट उत्तरी अक्षांश के बीच है। उत्तर से दक्षिण तक भारत की लंबाई बत्तीस सौ चौदह किलोमीटर है। कितनी है? बत्तीस सौ चौदह किलोमीटर। और पूरब से पश्चिम तक विस्तार उनतीस सौ तैंतीस किलोमीटर है। पूरब से पश्चिम तक विस्तार उनतीस सौ तैंतीस किलोमीटर है। हम एक बार मैप में देख लेते हैं। भारत उत्तरी अक्षांश में, उत्तरी अक्षांश में आठ डिग्री चार मिनट से सैंतीस डिग्री छः मिनट उत्तरी अक्षांश में है, जबकि द्वीप सहित भारत उत्तरी अक्षांश में छः डिग्री पैंतालीस मिनट से सैंतीस डिग्री छः मिनट उत्तरी अक्षांश में है। भारत पूर्वी देशांतर में छियासठ डिग्री सात मिनट से संतानवे डिग्री पाँच मिनट में स्थित है। भारत पूर्वी देशांतर में छियासठ डिग्री सात मिनट से संतानवे डिग्री पच्चीस मिनट पर स्थित है और भारत की उत्तर से दक्षिण तक लंबाई बत्तीस सौ चौदह किलोमीटर है। उत्तर से दक्षिण तक लंबाई बत्तीस सौ चौदह किलोमीटर है, जबकि पूरब से पश्चिम तक लंबाई उनतीस सौ तैंतीस किलोमीटर है। पूरब से पश्चिम तक लंबाई उनतीस सौ तैंतीस किलोमीटर है। भारत की सीमा, स्थलीय सीमा की कुल लंबाई पंद्रह सौ दो सौ किलोमीटर है। अर्थात भारत की जो स्थलीय सीमा है उसकी कुल लंबाई है पंद्रह सौ दो तीस, पंद्रह सौ, पंद्रह हज़ार दो सौ किलोमीटर। भारत की तटीय सीमा की लंबाई पचहत्तर सौ सोलह किलोमीटर है। यह पचहत्तर सौ सोलह किलोमीटर इसमें अंडमान निकोबार द्वीप, भारत के छोटे छोटे द्वीपों को भी शामिल किया गया है। इस लंबाई में द्वीप सहित भारत की लंबाई है पच्चीस सौ सोलह किलोमीटर, जबकि मुख्य तटीय भाग की लंबाई इकसठ सौ किलोमीटर है। मुख्य तटीय भाग की लंबाई इकसठ सौ किलोमीटर है, जबकि द्वीप सहित तटीय भाग की लंबाई पचहत्तर सौ सोलह किलोमीटर है। भारत के स्थलीय सीमा की लंबाई पंद्रह हज़ार दो सौ किलोमीटर है। इस प्रकार से भारत की कुल लंबाई, भारत की कुल लंबाई कितनी हुई? बाईस हज़ार सात सौ सोलह किलोमीटर। भारत की भारतीय सीमा की कुल लंबाई है बाईस हज़ार सात सौ सोलह किलोमीटर। भारत की स्थलीय अंतर्राष्ट्रीय सीमा, भारत की स्थलीय सीमा की लंबाई पंद्रह हज़ार दो सौ किलोमीटर है। कितनी है? पंद्रह हज़ार दो सौ किलोमीटर। भारत कुल सात देश के साथ अपनी सीमा बनाता है। कौन कौन से? बांग्लादेश, चीन, पाकिस्तान, नेपाल, म्यांमार, भूटान और अफगानिस्तान। भारत के कुल सत्रह राज्य और दो केंद्र शासित प्रदेश।
अपने पड़ोसी देशों के साथ सीमा बनाते हैं। भारत के तीन राज्य ऐसे हैं जो तीन देशों के साथ सीमा बनाते हैं, सिक्किम, पश्चिम बंगाल और अरुणाचल प्रदेश। सिक्किम नेपाल, चीन और भूटान के साथ सीमा बनाता है। पश्चिम बंगाल नेपाल, भूटान और बांग्लादेश के साथ सीमा बनाता है और अरुणाचल प्रदेश भूटान, म्यांमार और चीन के साथ सीमा बनाता है। भारतीय राज्यों में भारतीय राज्यों में सबसे अधिक सीमा राज्यों से सबसे अधिक सीमा उत्तर प्रदेश बनाता है। उत्तर प्रदेश कुल आठ राज्यों से अपनी सीमा बनाता है। ये राज्य कौन कौन से हैं? उत्तराखंड, हिमाचल प्रदेश, हरियाणा, राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड और बिहार। अरुणाचल प्रदेश की सीमा पूर्व में म्यांमार से, पश्चिम में भूटान से और उत्तर में चीन से मिलती है। अरुणाचल प्रदेश की सीमा पूर्व में म्यांमार, पश्चिम में भूटान और उत्तर में चीन से मिलती है। हम देखते हैं बांग्लादेश भारत के साथ कितनी सीमा बनाता है। बांग्लादेश भारत के साथ चार हज़ार छियानवे किलोमीटर की सीमा बनाता है। यह भारत के साथ सबसे अधिक स्थलीय सीमा बनाता है। भारत के कुल पाँच राज्य बांग्लादेश के साथ लगे हुए हैं। कौन कौन से? पश्चिम बंगाल, मेघालय, मिजोरम, त्रिपुरा और असम। पश्चिम बंगाल बांग्लादेश की सब सबसे अधिक सीमा बनाता है। कितनी? बाईस सौ इकहत्तर किलोमीटर, बाईस सौ इकहत्तर किलोमीटर। भारत और बांग्लादेश के बीच सीमा का सीमा का नाम क्या है? रेडक्लिफ रेखा। इस रेखा का निर्धारण सर रेडक्लिफ द्वारा 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को किया गया था। 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को किया गया था। त्रिपुरा तीन ओर से बांग्लादेश से घिरा है। त्रिपुरा एक ऐसा राज्य है जो तीन ओर से बांग्लादेश से घिरा है, जबकि उत्तर पूर्व में यह असम और मिजोरम से घिरा है। यह है त्रिपुरा। त्रिपुरा तीन ओर से बांग्लादेश से घिरा है। उत्तर पूर्व उत्तर पूर्व में ये उत्तर दिशा और ये पूरब दिशा। उत्तर पूर्व में असम से और मिजोरम से घिरा है। पूर्वोत्तर में नागालैंड, मणिपुर, अरुणाचल प्रदेश और सिक्किम की सीमा बांग्लादेश से नहीं मिलती। अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड, मणिपुर और सिक्किम, यह सिक्किम की सीमा बांग्लादेश के साथ नहीं मिलती। कौन कौन से राज्य? अरुणाचल प्रदेश की सीमा, नागालैंड, मणिपुर और सिक्किम की सीमा बांग्लादेश के साथ नहीं मिलती, जबकि बांग्लादेश के साथ पश्चिम बंगाल, मेघालय, असम, त्रिपुरा, मिजोरम ये पाँच राज्य बांग्लादेश के साथ सीमा बनाते हैं।
चीन। चीन के साथ भारत कुल चौंतीस सौ अट्ठासी किलोमीटर की सीमा बनाता है। चीन के साथ चार राज्य और एक केंद्र शासित प्रदेश। चीन के साथ कुल आठ राज्य और एक केंद्र शासित प्रदेश सीमा बनाता है। हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, सिक्किम व अरुणाचल प्रदेश चीन के साथ सीमा बनाते हैं और एक यूनियन टेरिटरी लद्दाख चीन के साथ सीमा बनाता है। चीन अरुणाचल प्रदेश के साथ सबसे अधिक सीमा बनाता है। कितनी? एक हज़ार अड़तालीस किलोमीटर, एक हज़ार अड़तालीस किलोमीटर। भारत और चीन के बीच मैकमोहन रेखा है। भारत और चीन के बीच मैकमोहन रेखा है। इस सीमा का निर्धारण सर मैकमोहन द्वारा शिमला में 1914 में किया गया था। मैकमोहन रेखा का निर्धारण सर मैकमोहन द्वारा शिमला में 1914 में किया गया था। ये है मैकमोहन रेखा। मैकमोहन रेखा, ये है लद्दाख केंद्र शासित प्रदेश। लद्दाख केंद्र शासित प्रदेश इधर से ये पाकिस्तान के साथ सीमा। भारत पाकिस्तान के साथ कुल तैंतीस सौ तेईस किलोमीटर की सीमा बनाता है। पाकिस्तान के साथ भारत के तीन राज्य और दो केंद्र शासित प्रदेश सीमा बनाते हैं। भारत के तीन राज्य कौन कौन से हैं? गुजरात, राजस्थान और पंजाब। राजस्थान ग्यारह सौ उनहत्तर किलोमीटर की सीमा बनाता है, गुजरात 506 किलोमीटर की सीमा बनाता है और पंजाब 425 किलोमीटर की सीमा बनाता है। सीमा का नाम क्या है? रेडक्लिफ रेखा। सीमा का नाम है रेडक्लिफ रेखा और इस सीमा का निर्धारण सर रेडक्लिफ द्वारा 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को किया गया था। रेडक्लिफ रेखा का निर्धारण सर रेडक्लिफ द्वारा 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को किया गया था। ये है रेडक्लिफ रेखा। इसमें राजस्थान सबसे अधिक सीमा बनाता है, उसके बाद गुजरात और सबसे कम गांधीनगर। नेपाल। नेपाल भारत के साथ सत्रह सौ इक्यावन किलोमीटर की सीमा बनाता है। नेपाल के साथ कुल पाँच राज्य सीमा बनाते हैं। कौन कौन से? उत्तर प्रदेश, बिहार, पश्चिम बंगाल, सिक्किम और उत्तराखंड। बिहार नेपाल के साथ सबसे अधिक सीमा बनाता है। कितनी? 726 किलोमीटर। भारत और नेपाल के बीच कुछ सीमा का निर्धारण काली नदी भी करती है। कौन सी नदी? काली नदी। ये है मैप में नेपाल। नेपाल बिहार के साथ सबसे अधिक सीमा बनाता है, उसके बाद उत्तर प्रदेश, उसके बाद पश्चिम बंगाल, चौथे नंबर पर उत्तराखंड और पाँचवें नंबर पर सिक्किम। सबसे अधिक सीमा किसके साथ बनाता है नेपाल? बिहार के साथ, और सबसे कम सीमा सिक्किम के साथ। इतना आपको याद रखना है। म्यांमार।
म्यांमार के साथ भारत 1643 किलोमीटर की सीमा बनाता है। म्यांमार के साथ कुल चार राज्य सीमा बनाते हैं। कौन कौन से? अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड, मिजोरम और मणिपुर। अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड, मिजोरम और मणिपुर। अरुणाचल प्रदेश के साथ म्यांमार सबसे अधिक सीमा बनाता है, 520 किलोमीटर। अरुणाचल और म्यांमार की सीमा के बीच ही पटकाई की पहाड़ी स्थित है। अरुणाचल और महा म्यांमार की सीमा के बीच ही पटकाई की पहाड़ी स्थित है। ये है मैप में म्यांमार, ये है मैप में म्यांमार। इसके साथ मिजोरम सीमा बना रहा है, मणिपुर, नागालैंड और अरुणाचल प्रदेश सीमा बना रहा है। कौन कौन से राज्य? मिजोरम, मणिपुर, नागालैंड और अरुणाचल प्रदेश इसके साथ सीमा बनाता है, जबकि असम इसके साथ सीमा नहीं बनाता है। मेघालय, त्रिपुरा म्यांमार के साथ सीमा नहीं बनाते हैं। कुछ सीमा का निर्धारण पटकाई की पहाड़ी करती है। यहीं पर पटकाई की पहाड़ी है। कहाँ? भारत और नेपाल म्यांमार की सीमा के बीच पटकाई की पहाड़ी स्थित है। भूटान, भूटान भारत के साथ छः सौ निन्यानवे किलोमीटर की सीमा बनाता है। भूटान भारत के चार राज्य भूटान के साथ सीमा बनाते हैं। कौन कौन से? सिक्किम, असम, पश्चिम बंगाल और अरुणाचल प्रदेश। सिक्किम, असम, अरुणाचल प्रदेश और पश्चिम बंगाल। असम के साथ भूटान सबसे अधिक सीमा बनाता है, दो सौ सड़सठ किलोमीटर, दो सौ सड़सठ किलोमीटर। मैप में देख लेते हैं। सिक्किम राज्य भूटान के साथ सीमा बनाता है, असम राज्य भूटान के साथ सीमा बनाता है, अरुणाचल प्रदेश भारत के साथ सीमा बनाता है और ये पश्चिम बंगाल, ये इस साइड है पश्चिम बंगाल, पश्चिम बंगाल भी भूटान के साथ सीमा बनाता है। सबसे अधिक सीमा, सबसे अधिक सीमा अरुणाचल प्रदेश बनाता है। कौन सा राज्य? अरुणाचल प्रदेश। चार राज्य भूटान के साथ सीमा बनाते हैं, सिक्किम, असम, पश्चिम बंगाल और अरुणाचल प्रदेश, और सबसे अधिक सीमा अरुणाचल प्रदेश बनाता है। अफगानिस्तान, अफगानिस्तान के साथ भारत कुल 106 किलोमीटर की सीमा बनाता है। सबसे कम स्थलीय सीमा किसके साथ निर्माण करता है भारत? अफगानिस्तान के साथ, और सबसे अधिक बांग्लादेश के साथ। कुल एक केंद्र शासित प्रदेश अफगानिस्तान के साथ सीमा बनाता है। कौन सा? लद्दाख। लद्दाख पाक अधिकृत कश्मीर लद्दाख में ही आता है। पाक अधिकृत कश्मीर लद्दाख में आता है। भारत और अफगानिस्तान के बीच डूरंड रेखा है। कौन सी रेखा है? डूरंड रेखा। डूरंड रेखा का निर्धारण सर डूरंड द्वारा अठारह सौ छियानवे में किया गया था। डूरंड रेखा का निर्धारण सर अठारह सौ छियानवे में सर डूरंड द्वारा किया गया था। मैप में कहाँ है डूरंड रेखा? ये है डूरंड रेखा। ये ये क्षेत्र पाक अधिकृत कश्मीर में आता है। पाक अधिकृत कश्मीर लद्दाख के अंतर्गत आता है। किसके अंतर्गत? लद्दाख के अंतर्गत। इस सीमा का निर्धारण सन सर डूरंड द्वारा अठारह सौ छियानवे में किया गया था। एक बार हम फिर से देख लेते हैं। बांग्लादेश कुल चार सौ छियानवे किलोमीटर की सीमा बनाता है और सबसे अधिक पश्चिम बंगाल बांग्लादेश के साथ सीमा बनाता है। चीन चौंतीस सौ अट्ठासी किलोमीटर की सीमा बनाता है और अरुणाचल प्रदेश चीन के साथ सबसे अधिक सीमा बनाता है। पाकिस्तान तैंतीस सौ तेईस किलोमीटर की सीमा बनाता है और पाकिस्तान के साथ सबसे अधिक सीमा राजस्थान राज्य बनाता है। नेपाल सत्रह सौ नेपाल सत्रह सौ इक्यावन किलोमीटर की सीमा बनाता है और नेपाल के साथ बिहार राज्य सबसे अधिक सीमा बनाता है। म्यांमार सोलह सौ तैंतालीस किलोमीटर की सीमा बनाता है, सोलह सौ तैंतालीस किलोमीटर की सीमा बनाता है और म्यांमार के साथ अरुणाचल प्रदेश सबसे अधिक सीमा बनाता है। भूटान भूटान छः सौ निन्यानवे किलोमीटर की सीमा बनाता है और भूटान के साथ असम राज्य सबसे अधिक सीमा बनाता है। अफगानिस्तान 106 किलोमीटर की सीमा बनाता है और अफगानिस्तान के साथ लद्दाख राज्य, लद्दाख केंद्र शासित प्रदेश सबसे अधिक सीमा का निर्माण करता है। इस प्रकार से कुल भारतीय स्थलीय सीमा की लंबाई पंद्रह पंद्रह सौ एक सौ छः किलोमीटर है। कितनी है? पंद्रह हजार एक सौ छः किलोमीटर, पंद्रह हजार एक सौ छः किलोमीटर। भारत की अंतर्राष्ट्रीय जलीय सीमा। भारत तीन ओर से समुद्र से घिरा है। भारत तीन ओर से समुद्र से घिरा है, इसलिए भारत को क्या बोलते हैं? प्रायद्वीप। भारतीय महाद्वीप में सात देश आते हैं। कितने देश आते हैं? भारतीय महाद्वीप में कुल सात देश आते हैं। कौन कौन से? पाकिस्तान, बांग्लादेश, नेपाल, भूटान, मालदीव, श्रीलंका और भारत। पाकिस्तान, बांग्लादेश, नेपाल, भूटान, मालदीव, श्रीलंका और भारत। कहीं कहीं किसी किसी बुक में पाँच देश भी लिखा है, इसलिए मैंने यहाँ पाँच लिख दिया था, लेकिन आपको सात याद रखने हैं। सात सात याद रखने हैं। भारतीय महाद्वीप में कुल सात देश आते हैं। कौन कौन से? पाकिस्तान, बांग्लादेश, नेपाल, भूटान, मालदीव, श्रीलंका और भारत। भारत की जलीय सीमा या समुद्री सीमा सात देश से लगी है। कितने देशों से? सात देश से। कौन कौन से? पाकिस्तान, मालदीव, श्रीलंका, बांग्लादेश, म्यांमार, थाईलैंड और इंडोनेशिया। इन सात देशों के साथ भारत की समुद्री सीमा लगी है। यह है भारतीय महाद्वीप। इसमें पाकिस्तान, नेपाल, भूटान, बांग्लादेश, श्रीलंका, मालदीव और भारत आते हैं। भारतीय महाद्वीप में यह सात देश आते हैं और भारत की समुद्री सीमा कुल सात देशों के साथ रखी है। इतना आपको याद रखना है। भारत की जल और स्थलीय सीमा से लगे राज्य कौन कौन से हैं? बांग्लादेश, म्यांमार और पाकिस्तान। यह ऐसे तीन देश हैं जो भारत की स्थलीय और जलीय दोनों सीमा से लगे हैं। भारत का सबसे अधिक, भारत का सबसे लंबी तटरेखा वाला राज्य कौन सा है? गुजरात। गुजरात कितना है? सोलह सौ तैंतीस किलोमीटर। इसकी लंबाई कितनी है? सोलह सौ तैंतीस किलोमीटर। और दक्षिण भारत का सबसे लंबी तटरेखा वाला राज्य है आंध्र प्रदेश। इसकी लंबाई है ग्यारह सौ किलोमीटर। भारत तटरेखा से लगे कुल कितने राज्य हैं? नौ राज्य। यह हैं, मैप में देख लेते हैं, कुल नौ राज्य हैं जो तटरेखा से लगे हैं। पहला है गुजरात, दूसरा महाराष्ट्र, तीसरा यहाँ गोवा, चौथा कर्नाटक, पांचवा केरल, छठवां तमिलनाडु, सातवां आंध्र प्रदेश, आठवां उड़ीसा और नौवां पश्चिम बंगाल। ये नौ राज्य तटरेखा वाले राज्य हैं। इसके बाद कुछ पॉइंट हैं तटरेखा से संबंधित, उनको देख लेते हैं। दक्षिण में श्रीलंका भारत से पाक जल संधि और मन्नार की खाड़ी द्वारा अलग होता है। किससे अलग होता है? पाक जल संधि और मन्नार की खाड़ी द्वारा अलग होता है। पाक जल डबरू मंडल में ही राम सेतु स्थित है। राम सेतु कहाँ स्थित है? पाक जल डबरू मंडल में। श्रीलंका के बाद भारत का दूसरा निकटतम समुद्री पड़ोसी देश इंडोनेशिया है। सबसे निकटतम समुद्री पड़ोसी देश कौन सा है? श्रीलंका। और दूसरे नंबर पर इंडोनेशिया। इंडोनेशिया निकोबार द्वीप समूह के अंतिम द्वीप ग्रेट निकोबार के दक्षिण में स्थित है। इंडोनेशिया कहाँ है? निकोबार द्वीप समूह के अंतिम द्वीप ग्रेट निकोबार के दक्षिण में स्थित है। तीन सम अर्धचंद्राकार समुद्र तट कन्याकुमारी में मिलते हैं। कहाँ मिलते हैं? कन्याकुमारी में। भारत में रामेश्वर के निकट धनुषकोडी और श्रीलंका में तैला मन्नार के बीच समुद्र में डूबी प्रबाल द्वीप की एक रेखा है। इसे आदम का पुल कहा जाता है। भारत में रामेश्वर के निकट धनुषकोडी और श्रीलंका में तैला मन्नार के बीच समुद्र में डूबी प्रबाल द्वीप की एक रेखा है। इसे ही आदम का पुल कहा जाता है। भारत के प्रमुख बिंदु। भारत का सबसे उत्तरी बिंदु है इंदिरा कॉल। इंदिरा कॉल जम्मू कश्मीर में है। भारत के प्रमुख बिंदु। भारत का सबसे उत्तरी बिंदु इंदिरा कॉल है। इंदिरा कॉल जम्मू कश्मीर में है। भारत का सबसे दक्षिणी बिंदु इंदिरा पॉइंट है। इंदिरा पॉइंट बृहद निकोबार द्वीप पर स्थित है।
इंदिरा पॉइंट का पूर्व नाम पिगमेलियन पॉइंट था। क्या था? Pygmalion point. और यह भूमध्य रेखा से आठ सौ छिहत्तर किलोमीटर की दूरी पर स्थित है। भारत का सबसे दक्षिणी स्थलीय बिंदु कौन सा है? कन्याकुमारी, और यह तमिलनाडु में है। भारत का स्थलीय दक्षिणी बिंदु कन्याकुमारी है जो तमिलनाडु में स्थित है। सबसे पूर्वी बिंदु किबुत, किबुत अरुणाचल प्रदेश में है और सबसे पश्चिमी बिंदु सरक्रीक गुजरात में है। इसके बाद कुछ पॉइंट हैं। कोबला पॉइंट मुंबई में है, पॉइंट कालीमेरी तमिलनाडु में है और पॉइंट पेड्रे जाफना में स्थित है। जाफना श्रीलंका के उत्तर पूर्व में है। कुलाबो पॉइंट मुंबई में है, पॉइंट कालीमारी तमिलनाडु में है और पॉइंट पेड्रो जाफना में स्थित है। एक बार मैप में देख लेते हैं। सबसे पूर्वी बिंदु है किबुत, किबुत अरुणाचल प्रदेश राज्य में स्थित है। सबसे उत्तरी बिंदु इंदिरा कॉल, यह जम्मू कश्मीर में है। सबसे पश्चिमी बिंदु सरक्रीक, सरकी गुजरात में है और सबसे दक्षिणी जब मुख्य भूमि का बिंदु कन्याकुमारी है जो तमिलनाडु राज्य में स्थित है। और भारत का सबसे दक्षिणी बिंदु कौन सा है? इंदिरा पॉइंट। इंदिरा पॉइंट का ही पूर्व नाम पिगमेलियन पॉइंट था और यह आठ सौ भूमध्य रेखा से, भूमध्य रेखा से आठ सौ छिहत्तर किलोमीटर दूर स्थित है। भूमध्य रेखा से आठ सौ छिहत्तर किलोमीटर की दूरी पर स्थित है। प्रमुख देशों और उन और उनसे संबंधित सीमा। मैकमोहन रेखा भारत और चीन के बीच स्थित है। रेडक्लिफ रेखा भारत और पाकिस्तान के बीच स्थित है। डूरंड रेखा भारत और अफगानिस्तान के बीच स्थित है। चौबीसवीं अक्षांश रेखा भारत और पाकिस्तान के बीच स्थित है। इसकी लंबाई छियानवे किलोमीटर है और यह कच्छ गुजरात क्षेत्र में पड़ती है। पाकिस्तान सीमा निर्धारण के लिए इसको पक्षधर मानता है। किसको? चौबीसवीं अक्षांश रेखा को, लेकिन भारत इसका पक्षधर नहीं है। हिंडनबर्ग रेखा जर्मनी और पोलैंड के बीच स्थित है। अड़तीसवीं समांतर रेखा उत्तर कोरिया और दक्षिण कोरिया के बीच स्थित है। उनचासवीं समांतर रेखा कनाडा और अमेरिका के बीच स्थित है, जबकि अड़तीसवीं समांतर रेखा उत्तर कोरिया और दक्षिण कोरिया के बीच स्थित है। मैगिनाट रेखा जर्मनी और फ्रांस के बीच स्थित है। मैनरहीम रेखा पाकिस्तान और अफगानिस्तान के बीच स्थित है।
मानक समय रेखा, मानक समय रेखा, मानक समय रेखा आईएसटी का मानक समय रेखा आईएसटी का पूर्ण रूप क्या है? Indian standard time, Indian standard time या भारतीय मानक समय। मानक समय रेखा भारत में इलाहाबाद के निकट मिर्जापुर या नैनी से निकलने वाली साढ़े बयासी डिग्री पूर्वी देशांतर रेखा है। मानक समय रेखा इलाहाबाद के निकट मिर्जापुर व नैनी से निकलने वाली साढ़े बाईस डिग्री पूर्वी देशांतर रेखा है। भारतीय मानक समय ग्रीनविच समय से साढ़े पाँच घंटे आगे है। कितना घंटे आगे है? साढ़े पाँच घंटे। पूर्वी देशांतर रेखा पर पाँच राज्यों से गुजरती है। पूर्वी देशांतर रेखा पाँच राज्यों से गुजरती है। कौन कौन से राज्य हैं? यह है साढ़े बयासी डिग्री पूर्वी देशांतर रेखा। यह कुल पाँच राज्यों से गुजरती है और यह ग्रीनविच रेखा से साढ़े पाँच घंटे आगे है। पाँच राज्य कौन कौन से हैं? उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, उड़ीसा और आंध्र प्रदेश। यह उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, उड़ीसा और आंध्र प्रदेश, यह पाँच राज्यों से गुजर रही है मानक समय रेखा। भारत में कर्क रेखा, भारत में कर्क रेखा लगभग भारत के मध्य से गुजरती है, लगभग भारत के मध्य से गुजरती है। भारत के आठ राज्यों से कर्क रेखा गुजरती है। कितने राज्यों से? आठ राज्य। कौन कौन से हैं? राजस्थान, गुजरात, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड, पश्चिम बंगाल, त्रिपुरा और मिजोरम। यह आठ राज्य हैं। कौन कौन से? राजस्थान, गुजरात, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड, पश्चिम बंगाल, त्रिपुरा और मिजोरम। यह आठ राज्यों से कर्क रेखा गुजरती है। पृथ्वी की चुंबकीय विषुवत रेखा दक्षिण भारत में त्रिवेंद्रम, केरल से गुजरती है। पृथ्वी की चुंबकीय विषुवत रेखा दक्षिण भारत में त्रिवेंद्रम, केरल से गुजरती है। ये भी आपको याद रखना है। भारत का विस्तार, भारत के उत्तर में हिमा, हिमाचल है, हिमालय पर्वत है। भारत के पश्चिम में अरब सागर और पाकिस्तान है। भारत के पूर्व में बांग्लादेश, म्यांमार और बंगाल की खाड़ी है, जबकि उत्तर पूर्व, उत्तर पूर्व ये वाली दिशा कहलाती है। उत्तर पूर्व में नेपाल, चीन व भूटान है, जबकि उत्तर पश्चिम में अफगानिस्तान है। उत्तर पश्चिम में क्या है? अफगानिस्तान। दक्षिण पश्चिम में मालदीव देश है। दक्षिण में श्रीलंका और हिंद महासागर है। ये आपको याद रखना है। यदि आपको हमारा वीडियो पसंद आए तो आप हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें। आज का हम पॉइंट देख लेते हैं। केवल आत्मविश्वास होना चाहिए, ज़िंदगी तो कहीं से भी शुरू हो सकती है। Thanks for watching.